वैसे तो देश छोड़िए, kangana ranaut दुनिया भर की किसी भी मुद्दे पर बेबाकी से अपनी राय रखती हैं, लेकिन खुद अपनी फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर से वो क्या कहेंगी जो अब उनकी फिल्म फ्लॉप होने पर प्रोड्यूसर से पैसे वापस मांग रहा है। दोस्तों, सब जानते हैं कि कंगना इस वक्त अपने करियर के भयानक संकट वाले दौर से गुजर रही हैं। पिछले साल उन्होंने अपने करियर की सबसे बड़ी फ्लॉप धाकड़ भी दी, लेकिन उनकी एक और फिल्म को लेकर ब्रांड कंगना मुश्किल में आ गई है। ये फिल्म है thalaivi, जो आई थी 2021 में। ये तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जयललिता की बायोपिक फिल्म थी। कंगना ने इसमें लीड रोल किया था। कई भाषाओं में फिल्म रिलीज हुई थी, लेकिन फिल्म चली नहीं थी। फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए ये करोड़ों का नुकसान लेकर आई थी ये फिल्म। अब खबर आई है कि फिल्म प्रोड्यूसर thalaivi के मेकर्स से 6 करोड़ रुपए का रिफंड मांग रहे हैं, जो वो पिछले डेढ़ साल से मांग रहे हैं। अब बाहर आई है ये खबर, मतलब पिछले डेढ़ साल से ही बातचीत चल रही है, उन्हें रिफंड नहीं मिला है। दरअसल कंगना की फिल्म thalaivi के वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन का काम लिया था जी ने। रिपोर्ट के मुताबिक जी ने राइट्स के लिए 6 करोड़ रुपए का एडवांस प्रोड्यूसर्स के पास जमा भी किया था। फिल्म लेकिन चली नहीं, इसीलिए अब जी ने अपना ये एडवांस में जो पैसा उसने दिया था, सबमिट किया था, वो वापस मांग रहा है। क्योंकि जी की माने तो दोनों पार्टियों के बीच पहले ही ये तय हुआ था कि अगर फिल्म एडवांस में दी गई रकम जितना पैसा नहीं बना पाई तो पूरा पैसा वापस करना पड़ेगा। सुना है कि प्रोड्यूसर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स की ये लड़ाई अब कोर्ट तक जा सकती है। दोस्तों, ये तो आप जानते ही हैं कि कोरोना काल में आई कंगना की फिल्म thalaivi 60 करोड़ के बजट में बनी थी, लेकिन फिल्म अपनी लागत तो छोड़िए, मतलब 8 करोड़ भी पूरे नहीं कमा पाई। इसीलिए अब डिस्ट्रीब्यूटर्स ने मन बनाया है कि वो खुद ही अपना पैसा प्रोड्यूसर से वापस लेने के लिए कोर्ट जाएंगे। जाहिर है कंगना की इस फिल्म को लेकर ये जो खींचतान है, जब कोर्ट तक जाएगी तो ब्रांड कंगना को इससे बहुत धक्का पहुंचेगा, जिनका करियर पहले ही गर्दिश में है। वो खुद कह चुकी हैं कि अपनी आने वाली फिल्म Emergency के लिए उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी तक गिरवी रख दी है। आप कंगना की thalaivi को लेकर ऐसे संकट पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को ज्वाइन भी करें दोस्तों और सब्सक्राइब भी।